गर्भवस्था के आठवे मेहने में शिशू से मा का सववाद हम सभी ने देखा है हमारी पिछली वीडियो में कि शिशू से गर्भसवद क्यों करना चाहिए शिशू से गर्भसवद से हम अपने शिशू से साधा कनेक्ट हो जाते हैं गर्बसवाद से आपको जिस तरह का शिशु चाहिए उस तरह का शिशु आप प्रोग्राम कर सकते हैं तो चलिए गर्बसवाद शुरू करते हैं हे मेरे गर्बस्त शिशु अभी आप आठ मेने के हो गए हो अभी आप पूरे तरह विकसित हो गए हो मुझे पता है अभी आपको गर्भ में बहुत कम जगे मिलती है पर अभी आपको कुछ दिन ही वहाँ पे निकालना है आने की बिलकुल जल्बादी आपको नहीं करना है पता है इसका कारण क्या है जितना आप गर्भ में रहोगे उतना ही आप बाहर आने के बाद स्वस्त और बुद्धिमान होगे अभी तक मैंने आपको जो भी कर्बसन्सकार किये है उसका जादा से जादा फाइदा गर्ब में ही होता है इसलिए आपको जल्दी आने की जल्बाजी नहीं करना है हे मेरे गर्बस्त शिशू अभी आपके बाल, हाद और पूरा शरीर पूरे दरविकसित हो गया है अगर अभी आपका जनम भी होता है तो भी आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होती है पर जितना वक्त आप कर्भमेर होगे उतना अच्छा है हे मेरे गर भस्तशिशू आप सुसंसकारी, सर्वगुनसंपन, शूरवीर, चतूर, दयालू और परोपकारी हो आपको एक अच्छी संतान की तरह इस दुनिया में आना है ताकि लोग आपका आदर्श रखे आपको अपने माभाप का नाम उचा करना है, अपने व्यावार से, अपने कर्मों से ये दुनिया बहुत सुन्दर है, यहाँ पे बहुत अच्छे लोग है, हाँ, बुरे लोग भी है पर हमें उन लोगों से सामना करने की खोश्यारी रहने चाहिए और मुझे पता है, आप बहुत होश्यार हो, आपको किसके साथ कैसा व्यावार करना है, ये पूरी तरह से पता है हे मेरे करबस्त शिशू, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, ना के वल में आपके बापा भी आपसे बहुत प्यार करते है चन्द दिनों में आप मेरी बाहों में होगी ये सोच सोशकी मुझे बहुत खुशी होती है मेरे चाहती हो कि मरा शिशु सर्व गुन संपन न हो इसलिए जब तक आप गर्भ में हो तब तक गर्भ का आपको आनन लेना है और जब तक आप गर्भ में हो, तभी तक मैं आप पे गर्भ संसकार कर सकती हो हे मेरे गर्भस तशिशू, आप बहुत ही होशियार हो, आप बढ़ाई में होशियार हो, आप खेल खूद में होशियार हो, आप सारे कलागुनों से संपन्न हो हे मेरे गर बस्तशिशू मैं आपको अच्छी जिन्दगी देने की पूरी कोशिश करूंगे उसके लिए हम बहुत महनत भी कर रहे हैं आपको पता हैं आपके जनम होने के बाद ये जिन्दगी हमारी पूरी तरह से बदलने वाले हैं क्योंकि पिछले आठ महनों से मैं आपका बहुत बेसबरी से इंतजार कर रही हूँ और आपको ये भी पता होना चाहिए कि दुनिया में ममनी पपा आप से सबसे ज़ादा प्यार करते हैं आपके जनम के बाद हम एक बहुत अच्छा उत्सव मनाएंगे जिसमें हम अपने सारे परिचित लोगों को बुलाएंगे उनसे आपको मिलाएंगे हे मेरे गर्भस्त शिशू आपको दया लो रहना है प्रानी मात्रा पर दया करनी है बड़ो का आदर करना है और जोटों से प्रेम करना है इसके साथ ही आपको परिस्तिति देख के निरने लेना है कभी चतुराई से, कभी होशियारी से मुझे पता है आप बहुत ही संसकारी शिशू हो और आप हमारा नाम इस दुनिया में जरूर रोशन करोगे हे मेरे शिशू, मम्मी पपा आपसे बहुत प्यार करते है और हम जल्दी ही मिलेंगे पर आपका जब वक्त पूरा हो जाए करब में तभी आपको आना है हे मेरे शिशू, स्वस्त रहो, सुरक्षित रहो हे मेरे शिशू, सुरक्षित रहो